Hello and welcome back Saraswati Gyan और this video we can discuss kanha kisli राष्ट्रीय उद्यान। सो, आप लोग कॉपी पेन लेकर बैठिएगा और इस वीडियो में हम लोग इससे बाहर कुछ भी नहीं, यानी कि इस वीडियो में कान्हा किसली से संबंधित सभी विशेष बातों को हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। और इस वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट बातें आपको बताई जाएंगी और मेरे विचार से आपको इससे बाहर कान्हा किसली से संबंधित और बाहर के क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। लगभग इस वीडियो में कान्हा किसली से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट बातों को जो है हमने इसमें ऐड किया हुआ है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी बात कर लेते हैं, हमारे क्षेत्रफल की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो क्षेत्रफल जो हो जाएगा इसका 940 यानी कि 940 वर्ग किलोमीटर हो जाएगा इसका क्षेत्रफल, ये आपको याद रखना है। अब इसकी अवस्थिति के बारे में बात कर लेते हैं कि ये कहाँ पे स्थित है। ये अवस्थित है हमारे जबलपुर संभाग की मंडला जिले में स्थित है, ठीक है। और इसका हम बात करें तो ये हमारा मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा और मध्य प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं इसकी स्थापना की बात कर लेते हैं, ठीक है। स्थापना इसकी कब हुई थी, तो इसकी स्थापना आपको बिल्कुल सीक्वेंस वाइज याद करनी है बिल्कुल, ठीक है, कि 1933 में जो जाएगी ये अभ्यारण्य के रूप में बनता है और 1955 में ये हो जाएगा हमारा राष्ट्रीय उद्यान बनाया जाएगा, ठीक है। तो मैंने पहले भी बता चुका हूं कि मध्य प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान जो हो जाएगा हमारा कान्हा किसली नेशनल पार्क हो जाएगा। अब इसके बाद 1974 में जो जाएगा हमारा ये प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल हो जाएगा। अब इसमें भी एक महत्वपूर्ण बात ये ऐड हो, जा, हो जाएगी कि हमारा जो मध्य प्रदेश का सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा था जो हमारे प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया, तो हमारा कौन सा हो जाएगा, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा, ठीक है। अब बाघ परियोजना के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातों को जान लेते हैं। सबसे पहले हमारे जो वर्ल्ड में हो जाएगा, वर्ल्ड में बाघ परियोजना के जनक किसे कहा जाता है, तो बाघ परियोजना के जनक जाना जाता है गैनीमेड फोर्ड को जाना जाता है, ठीक है। जबकि इंडिया में जो जाएगा हमारे कैलाश साखल्ली को जाना जाता है, ठीक है। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि हमारे इंडिया में जो प्रोजेक्ट टाइगर था वो कब से स्टार्ट हुआ, यानी कि ये हमारे 1 अप्रैल 1972 में, यानी कि 1 अप्रैल 1972 को भारत में प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना और लगभग इंदिरा गांधी जी के शासनकाल में जो ये परियोजना जो जाएगी शुरू हुई थी, ठीक है। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं, इसका एक और महत्वपूर्ण जो है एक बात रह गई है इसमें कि 24 जुलाई जो होती है हम प्रोजेक्ट टाइगर के रूप में दिवस के रूप में मनाते हैं। प्रोजेक्ट टाइगर, टाइगर जो जाएगा दिवस के रूप में हम मनाते हैं। किसको मनाते हैं, तो 24 जुलाई को। तो I think आपके 5 से 10 लगभग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके यहाँ कवर हो जाते हैं। अब इसके बाद हम कुछ विशेष बातों को जान लेते हैं जो कान्हा किसली से बहुत ही ज़्यादा जुड़ी हुई हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली यहाँ पे जो जाएगी हमारे हालो एवं बंजर घाटी यहाँ पे पाई जाती है। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन और सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन, हालो और बंजर घाटी कहाँ पाई जाती है? तो वो कान्हा किसली में पाई जाती है, ठीक है। सेकंड हो जाएगा मध्य प्रदेश का पहला हवाई पट्टी वाला उद्यान, तो कहाँ पे पाई जाती है? हवाई पट्टी वाला उद्यान हो जाएगा हमारा कान्हा किसली हो जाएगा, ठीक है। अब सेकंड थर्ड हो जाएगा हमारा, यहां से दो नदी निकलती है, कौन कौन सी निकलती हैं? एक निकलती है बंजार और एक निकलती है हमारी सुरपान, यानी कि दो नदी कौन कौन सी, बंजार और सुरपान जो जाएगी इस राष्ट्रीय उद्यान के लगभग बीच से होकर गुजरती है, ठीक है। अब थर्ड हो जाएगा, फोर्थ हो जाएगा हमारा, यहाँ पे वन्य प्राणी संरक्षण के लिए प्रशिक्षण की व्यवस्था भी की गई है, यानी कि कान्हा किसली में वन्य प्राणी का संरक्षण किस प्रकार से किया जाता है ये अन्य उद्यानों के प्रशिक्षकों को यानी कि वहां के अधिकारियों को जो है प्रशिक्षण भी प्रदान करता है, यानी कि सेंट्रल यहाँ पे अपना मान सकते हैं, प्रशिक्षण केंद्र भी हम यहाँ पे मान सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद फिफ्थ मान सकते हैं कि बारह सिंगा की जो ब्रेडरी प्रजाति है, कौन सी प्रजाति है? ब्रेडरी, जिसे विशेष प्रजाति भी बोल सकते हैं, ये मात्र हमारे कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में ही पाई जाती है। यहाँ पे ही इस प्रजाति को देखने मिलता है, अन्य किसी राष्ट्रीय उद्यान में बहुत ही कम देखने को मिलती, ठीक है। अब इसके बाद हमारा फिफ्थ इंपॉर्टेंट जो हो जाएगा को, इसका क्वेश्चन हो जाएगा कि देश का फर्स्ट राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा ये हमारा, जिसने अपना मैस्कॉट मतलब कि द भूरसिंह इसने जो लॉन्च किया था, सबसे देश का जो हो जाएगा ये सबसे पहला हो जाएगा राष्ट्रीय उद्यान जिसने अपना मैस्कॉट जारी किया था। कौन सा किया था? तो द भूरसिंह इसने अपना लॉन्च किया था। और इसको जो है मैस्कॉट को बनाने वाला था रोहन चक्रवर्ती थे। कौन थे? रोहन चक्रवर्ती, ठीक है। अब इसके बाद हम नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं कि इसमें जो है पार्क इंटरप्रिटेशन योजना जो है लागू की गई है। और ये पार्क इंटरप्रिटेशन योजना क्या कहती है? ये यूएसए की मदद से सबसे पहले तो हमारे यहाँ पे लागू की गई थी, ठीक है। और इंटरप्रिटेशन का हिंदी में मीनिंग होता है वन गलियारा, मतलब कि वन गलियारा मतलब क्या होता है कि जैसे कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान के जैसे जीव हो गए, बाघ हो गए, और उनको वन गलियारा एक गलियारा टाइप का बना दिया जाता है कि जिससे वो हमारे कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान से बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में जा सके। यानी कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान आपको पता होगा कि उमरिया में अवस्थित है, तो मंडला से कहाँ जा सके, उमरिया जा सके, एक गलियारा बनाया हुआ है, और तो उसे ही पार्क इंटरप्रिटेशन योजना बोलते हैं, जो अमेरिका की मदद से हमारे कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में लागू की गई थी, ठीक है। इससे इंपॉर्टेंट एक चीज और आपको ध्यान रखनी चाहिए, अभी लगभग 2017 में जो है एक घटना हुई थी कि सतकोसिया राष्ट्रीय उद्यान जो है उड़ीसा में स्थित है, वहां पर जो है हमारे कान्हा किसली से और बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान से जो है बाघों को जो है स्थानांतरित किया गया था। और इसका एक कारण बताया गया कि बताया गया था कि मेटाबोलाइट्स बोलाइट्स केमिकल्स के कारण जो है यहाँ के बाघों को जो है कान्हा किसली और बांधवगढ़ के बाघों को जो है वहाँ स्थानांतरित किया। I think आपको कान्हा किसली से संबंधित सभी विशेष बातों को आपको पता चला होगा और मैं मेरे विचार से इससे बाहर कुछ भी क्वेश्चन नहीं बनने चाहिए। अगर इससे बाहर और कुछ क्वेश्चन मेरे को अगर कान्हा किसली से संबंधित और क्वेश्चन मिलते हैं तो मैं इसको नेक्स्ट वीडियो में आपको कान्हा किसली से संबंधित एक वीडियो और बना दूंगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इसको अपना प्यार दीजिएगा और लगभग शेयर जरूर कर दीजिएगा। इसके बाद हम नेक्स्ट राष्ट्रीय उद्यान के बारे में बात करेंगे, उससे भी संबंधित सभी बातों को हम एक ही वीडियो में लेकर आने वाले हैं। तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।